Dear student, good morning. जैसा कि आप सभी जानते हैं कि इससे पहले की जो कक्षा थी उसमें हमने Edible Freshwater Fishes के बारे में अध्याय प्रारंभ किया था। जब हमने ये अध्याय प्रारंभ किया था तो ये जो अलवण जलीय खाद्य मछलियाँ हैं उनको हमने चार भागों में विभाजित करके फिर उनका अध्ययन प्रारंभ किया था, जिसके तहत हमने मेजर कोर फिशेज कौन सी होती हैं उनके बारे में चर्चा कर ली थी। तो आज का ये जो लेक्चर है, इस लेक्चर में हम कैट फिशेज यानी कि मार्जर मछलियाँ जो रहती हैं उनके बारे में अध्ययन करेंगे कि इनसे हमें किस प्रकार से लाभ प्राप्त होता है, कहाँ ये विकसित होती है और क्या इनके मुख्य लक्षण होते हैं। इन सभी बिंदुओं के बारे में हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे। कैट फिशेज होती हैं, इनकी जो आँखें हैं वो बहुत ही छोटी होती हैं और इन पर या इनका जो नॉस्ट्रल पार्ट होता है उस पर स्पर्श प्रवर्ध भली भांति विकसित होते हैं, जिनकी सहायता से इनको देखने में बहुत ही मदद मिलती है। ठीक है, यानी कि आँख और ये जो स्पर्श प्रवर्ध होते हैं इनकी सहायता से इनको देखने में आसानी होती है, ये देख सकती हैं। मार्ग ढूँढने में इनको बहुत ही आसानी हो जाती है और इसी लक्षण के कारण ही इनको सामान्यतः जो आम बोलचाल की भाषा है उसमें मार्जार मछलियाँ या कैट फिशेज कहा जाता है। इनके पोषाहार की जो क्षमता है वो बहुत ही अधिक होती है। ये ऑक्सीजन का कम उपयोग करने के कारण इनके रुधिर में हीमोग्लोबिन की अधिक मात्रा पाई जाती है। ये इसकी मुख्य तौर पर पाई जाने वाली विशेषताएं हैं। अब आता है कि कौन-कौन सी कैट फिशेज हैं, उनके नाम क्या-क्या होते हैं, उनके जलीय स्रोत क्या है, कहाँ पाई जाती हैं, सर्वाइवल कंडीशंस क्या होती हैं, उनके बारे में हम अध्ययन करेंगे। पहला आता है वेलेगो आटू, इसको हम परहीन भी कहते हैं, वेलेगो आटू, और इसको हम परहीन भी बोलते हैं। जैसा इसका क्लासिफिकेशन हम देखते हैं कि इसकी क्लास है, क्लास होती है टीलियोस्टोमाई। ऑर्डर देखें तो ऑर्डर होता है इसका साइप्रिनिफॉर्मिस, फैमिली साइल्यूरिडी, जीनस होता है इसका वेलेगो और स्पीसीज आती है इसकी अटू। तो वेलेगो अटू एक प्रकार की कैटफिश है जिसको हम सामान्यतः परहीन भी कहते हैं। इसके लक्षण देखते हैं कि लक्षण क्या-क्या होते हैं।
ये आपको डायग्राम में देख पा रहे हैं, बेलेगोटू दिखाई दे रही है। ये जो मछली है पूरे भारतवर्ष में पाई जाती है और झील और नदी जो होते हैं उनमें पाई जाती है। इसको सामान्यतः अलवण जलीय हांगुर यानी कि फ्रेश वाटर शार्क भी कहते हैं। पूछा जाता है कि भाई फ्रेश वाटर शार्क किसको कहा जाता है, तो वो कौन सी मछली है? बेलेगोटू। इसको फ्रेश वाटर शार्क भी कहते हैं। यह अलवणीय जल की सबसे बड़ी जो कैट फिशेज है उनमें से एक है, यानी कि तुलनात्मक रूप से ही सबसे बड़ी होती है। इसकी लंबाई अगर देखें तो एक सौ तिरासी सेंटीमीटर यानी 183 सेंटीमीटर तक पाई जाती है। लेकिन इसकी जो सामान्य लंबाई है वो 61 से लेकर के 91, समझ रहे हैं मेरी बात, इसकी जो लंबाई है वो 60 से लेकर के 90 सेंटीमीटर तक लंबाई इसकी हो सकती है। खाने में अच्छी होने के साथ ही यह एक अच्छी गेम फिश भी है, यानी कि इसको हम गेम फिश के रूप में भी उपयोग ले सकते हैं। ठीक है। दूसरी बात यह है, इसकी अन्य विशेषताओं में हम देखें तो ये दूसरी मछलियों को खाती है, एक तरीके की ये प्रीडेटर है, दूसरी मछलियों को भक्षण करती है, शिकारी प्रवृत्ति की होती है। और इनको तालाबों में जो कॉर्प फिशेज होती हैं उनके यहाँ इनको नहीं छोड़ा जाता है, क्योंकि ये उनका भक्षण कर लेते हैं, उनके लिए हानिकारक होती है, कॉर्प फिशेज को ये खा लेती हैं, है ना। इनका जो मुंह होता है वो बड़ा होता है, दांत बहुत ही नुकीले होते हैं जो शिकार के लिए बहुत ही उपयुक्त होते हैं। नुकीले दांत होते हैं जिनकी सहायता से ये शिकार कर सकती है। इसके अलावा ये मनुष्य और दूसरे जो जंतु होते हैं उनके शरीर को भी ये खा सकती है, ग्रहण कर सकती है भोजन के रूप में। इनका प्रजनन अगर हम देखें तो वर्षा ऋतु में पाया जाता है। इनका ब्रीडिंग सीजन होता है वो मानसून के अंतर होता है। और ये जो है बेलेगोटू Bharat, Pakistan, Burma, Java, Sumatra, Indonesia के जो कई अलवणीय जलीय स्रोत हैं उनमें मुख्यतः ये पाई जाती है। दूसरे नंबर की कैट फिशेज आती है मिस्टस सिंगाला, और मिस्टस सिंगाला साइकिस, इसको हम टेंगर भी बोलते हैं। ठीक है, इसको सामान्य भाषा में हम टेंगर भी कहते हैं। क्लासिफिकेशन देखते हैं इसका, तो इसकी जो क्लास होती है वो टीलियोस्टोमलाई होती है। ऑर्डर की बात करें तो ऑर्डर इसका साइप्रिनिफॉर्मिस होता है। फैमिली बेगेरिडी होती है। इसके अलावा जीनस जो है वो मिस्टस होता है और स्पीसीज है वो सिंगाला होती है। ये हो गया इसका क्लासिफिकेशन। अब बात आती है कि इसका सामान्य लक्षण क्या होते हैं, कहाँ पाई जाती है और क्या इसके उपयोग होते हैं।
यहाँ आप चित्र में देख पा रहे हैं, ये मिस्टर सिंघाला मछली आपको दिखाई दे रही है। तो आप देख रहे हैं कि इनमें बारबेल्स जो प्रवर्ध की मैं बात कर रहा था, ये बारबेल्स प्रवर्ध हैं ये, ठीक है, आँखों के नीचे। तो ये मार्ग ढूँढने में इनको आसानी इसी की वजह से होती है। यह जो मछली है वो रिवर सिस्टम जो है, यानी कि गंगा यमुना जो रिवर सिस्टम है, उनमें ज़्यादातर पाई जाती है। इसके शरीर पर, यानी पृष्ठ सतह की बात करें तो पृष्ठ सतह पर इसका जो रंग होता है वो भूरा होता है, ब्राउनिश कलर का होता है। और लेटरल में इसका जो कलर होता है वो हल्का सिल्वर या रुपैला होता है। यह मछली छोटी छोटी जो कार्प मछली होती हैं या दूसरी जो मछलियाँ होती हैं या जो झींगा मछली प्रॉन जिनको कहते हैं, उनका शिकार करती है, भोजन के रूप में उनको ग्रहण करती है। एडल्ट मछली की जो लंबाई होती है वो 46 सेंटीमीटर होती है, समझे मेरी बात। वो ये मिस्टर सिंगाला जो है, अगर इसकी हम लंबाई देखें तो औसतन इसकी लंबाई 46 सेंटीमीटर तक इसकी लंबाई लेंथ होती है। और मैक्सिमम अगर जैसे ये तो एडल्ट की हम बात करें, लेकिन अगर मैक्सिमम अगर हम इसकी लंबाई देखें तो टेंगर की अधिकतम जो मैं, मैं लंबाई है वो मैक्सिमम 117 सेंटीमीटर तक हो सकती है। और वजन की अगर हम बात करें तो वेट इसका जो है लगभग 11 किलोग्राम तक हो सकता है। इसके अलावा ये जो मछली है नदी, तालाब और झीलों में प्रजनन करती है। ब्रीडिंग सीजन इसका अप्रैल से जुलाई तक का होता है। इस दौरान ये अंडे देती है, शिशु उत्पन्न करते हैं। इस मछली का प्रजनन विशिष्ट प्रकार का होता है, जिसके अंतर्गत ये भूमि को खोदकर उसमें अपने अंडे देती है, यानी कि इनमें पेरेंटल केयर पाया जाता है। इनकी महत्वपूर्ण विशेषता क्या है कि ज़मीन के अंदर यानी कीचड़ जहाँ होता है, मड में गड्ढा खोदती हैं और उस गड्ढे के अंदर ये जो इनके अंडे होते हैं उन अंडों को इसके अंतर्गत रखा जाता है और उनकी केयर की जाती है। तो ये जो विशेषता है उस विशेषता को हम पेरेंटल केयर कहते हैं। तो यानी कि मिस्टर सिंगाला के अंतर्गत पेरेंटल केयर का गुण पाया जाता है, यानी ये पेरेंटल केयर करती है। अब आता है मिस्टस ओर। मिस्टस ओर जो है ये भी एक प्रकार की कैटफिश है और इसको सामान्य भाषा में दरियाई टेंगर कहा जाता है। इससे पहले आपने देखा मिस्टर सिंगाला को केवल सिर्फ टेंगर कहा जाता, लेकिन इसमें हम कह रहे हैं इसको क्या, दरियाई टेंगर। तो आपसे पूछ ले जाए भाई दरियाई टेंगर किसको कहा जाता है, तो मिस्टस ओर को। इसका वर्गीकरण देखते हैं। क्लास होती है इसकी टीलियो स्टेमोलाई, ऑर्डर देखते हैं, ऑर्डर साइप्रिनिफॉर्मिस होता है, जैसे अन्य मछलियों के जैसे ही। फैमिली की बात करें तो फैमिली इसकी वैगरिडी होती है। जीनस है वो मिस्टस होता है और स्पीसीज है वो और होती है। और इसका सामान्य भाषा में नाम दरियाई टेंगर होता है, इसको दरियाई टेंगर हम कह सकते हैं। अब बताएँ इसके लक्षण देखते हैं कि लक्षण क्या क्या होते हैं। ये आप देख पा रहे हैं डायग्राम में, तो ये आपका मिस्टस और नामक की कैटफिश है जो आप डायग्राम में देख रहे हैं। तो आप देख रहे होंगे कि इसमें जो है बारबेल से स्पर जो प्रवर्ध है वो काफ़ी लंबा है तुलनात्मक रूप से, आप यहाँ देख रहे हैं। इसको इसकी सहायता से हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं। यह मछली जो स्थानीय क्षेत्र होते हैं उनमें पाई जाती है और उनको वहाँ मुख्य रूप से इनको खाया जाता है। इसके शरीर की अगर हम बात करें तो उसका जो पृष्ठ भाग होता है वो नीला ब्लू कलर का होता है, ब्लू ग्रेस कलर का होता है और अदर भाग है वो सफ़ेद रंग का होता है। इसकी भी लंबाई लगभग औसत लंबाई की बात करें तो 91 सेंटीमीटर तक हो सकती है। प्रजनन काल में इसका जो नर होता है उसका अदर भाग सूज जाता है और उसमें अनेक प्रकार के फॉल्ट्स डेवलप हो जाते हैं। ठीक है, इसकी विशेषता है कि इसमें डायमॉर्फिज्म तो होता ही है। जब नर जनन में आ, परिवर्तन होता है, जब ब्रीडिंग सीजन आता है तो इसका जो मेल होता है उस मेल का जो अदर भाग है उसके अदर भाग में स्वेलिंग आ जाती है। ठीक है, और स्वेलिंग के साथ साथ उसमें अनेक प्रकार के फोल्ड डेवलप हो जाते हैं। इसमें बिलीफॉर्म प्रोसेस एक सफ़ेद प्रोटीन युक्त द्रव स्रावित करते हैं। इनकी खास बात है कि इनमें एक विशिष्ट संरचना पाई जाती है जिसको हम बिलीफॉर्म प्रोसेसेस भी कहते हैं। इस प्रोसेसेस के द्वारा एक प्रोटीन युक्त सफ़ेद रंग का द्रव स्रावित होता है जो कि एडल्ट होने वाले जितने भी इनके किशोर या वयस्क जो जीव होते हैं उनको ये पोषण प्रदान करने में मदद करता है, सहायता करता है। और मादा जो होती है वो अपने शिशुओं की देखभाल में कोई भाग नहीं लेती है, यानी कि जो पेरेंटल केयर है उस पेरेंटल केयर में फीमेल का कोई रोल नहीं होता है, सिर्फ मेल का ही होता है। ठीक है, अब आता है मिस्टस कैबेसियस, और मिस्टस कैबेसियस का सामान्य नाम होता है सुतावा टेंगरा। इसका क्लासिफिकेशन देखते हैं हम। इसकी जो क्लास होती है वो टीलियोस्टोमलाई होती है। ऑर्डर होता है इसका साइप्रिनिफॉर्मस होता है। कुल फैमिली वैगरिडी होती है। जीनस इसका मिस्टस होता है और स्पीसीज जो है वो कैबेसियस होती है और सामान्य नाम इसका सुतावा टेंगरा होता है। इसकी मुख्य विशेषताएं क्या होती है उसके बारे में हम देख रहे हैं। तो यहाँ आप डायग्राम में देख पा रहे हैं, ये जो मछली आपको दिखाई दे रही है मिस्टस कैबेसियस है।
इसकी मुख्य विशेषताएँ देखते हैं कि इसमें क्या क्या है कि अगर हम इसके प्राप्ति स्थल की बात करें तो ये पूरे भारत में पाई जाती है, यानी ये सोर्स के रूप में देखें भाई किन किन वाटर सोर्स में कहाँ कहाँ पाई जाती है, तो ऑलमोस्ट इंडिया के सभी भागों में ये पाई जाती है। शरीर का विशेषताएँ देखें शरीर की, तो इसका जो पृष्ठ भाग होता है उस पर शीशे के रंग के जैसा चमकीला दिखाई देता है, ठीक है। इसका जो डोर्सल पार्ट होता है, पृष्ठ भाग, जैसा शीशा चमकता है ना लेड, उसके जैसा इसका रंग होता है। और इसका जो अदर भाग होता है वो येलो रंग का होता है। मनुष्य के लिए यह एक प्रकार की आ, मतलब कि उच्च क्वालिटी का फूड सोर्स है, यानी कि इस मछली का जो फ्लैश है वो बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट होता है और स्वादिष्ट के साथ साथ ही बहुत ही उच्च मात्रा का पोषण युक्त भोजन है इसका, ठीक है। अब आता है पेंगेसियस पेंगेसियस, और इसको सामान्य भाषा में कहा जाता है, इसका नाम होता है पायास। पूछ लिया जाता है भाई पायास किसको कहा जाता है, तो आप बताएंगे पेंगेसियस को। क्लासिफिकेशन देखते हैं इसका, तो जो इसका क्लास है वो क्लास होती है टीलियोस्टोमलाई, ऑर्डर है वो साइप्रिनिफॉर्मस होता है, कुल है वो सिलीविडी होती है, और वंश पेंगासियस हो गया और जाति भी पेंगासियस हो गई। यहाँ आप डायग्राम में देख पा रहे हैं, ये जो आपको मछली दिखाई दे रही है वो पेंगेसियस पेंगेसियस यानी कि पायास नामक मछली है। इसकी विशेषताएं देखते हैं। यह मछली बड़ी नदियों में व्यापक स्तर पर पाई जाती है और अधिकतर देखा जाए तो बंगाल की जो खाड़ी है उसके क्षेत्रों में बहुत अधिक मात्रा में ये पाई जाती है। और यह संपूर्ण भारत में पाई जाने वाली एक विशेष मछली है जो कि रोहिणी और राप्ती नामक की जो नदियां हैं उनमें पाई जाती है मुख्यतः, ठीक है। विशेषता ये कहाँ पाई जाएगी? रोहिणी और राप्ती नामक नदियों में ये मिलती है। इसका शरीर लंबा होता है और दबा हुआ होता है। सिर जो है वो हल्की त्वचा, एक मुलायम त्वचा होती है, उससे ढका हुआ रहता है। लंबाई, इसकी लंबाई होती है लगभग 122 सेंटीमीटर तक इसकी लंबाई होती है। और पेंगेसियस को भोजन के रूप में कॉर्प, यानी जो पेंगेसियस मछली है, ये मछली खुद का जो भोजन है, यानी कि ये छोटी जो कॉर्प फिशेज होती है उनको और मोलस्क को ग्रहण करती है, उनको अपने भोजन के रूप में ये ग्रहण करती है। इस मछली का जो प्रजनन काल होता है वो भी मानसून में होता है, यानी कि वर्षा ऋतु जब आती है तो उसमें ये प्रजनन करने का कार्य करती है।
अब आता है लास्ट में क्लेरियस वेट्रेकस, और क्लेरियस वेटेरियस को हम मांगुर कहते हैं। इसका सामान्य भाषा में नाम मांगुर होता है और पूछ लिया जाता है कि मांगुर का वैज्ञानिक नाम क्या है, तो आप बता सकते हैं क्लेरियस वेट्रेकस। अब इसका क्लासिफिकेशन देखते हैं हम। इसका जो वर्ग है यानी क्लास है वो टीलियोस्टोमलाई होता है। ऑर्डर जो है वो साइप्रिनीफॉर्मस होता है। कुल है वो क्लैरिडी होती है और वंश है वो क्लेरियस होता है और जाति भी वेट्रेकस। तो इस प्रकार इसका वैज्ञानिक नाम होता है क्लेरियस वेट्रेकस और सामान्य भाषा में इसको हम मांगुर कहते हैं। अब बात आती है कि इसकी विशेषताएं क्या होती है, उनके बारे में हम चर्चा करते हैं। यह मछली भारत की सभी जो मैदानी भागों में पाई जाने वाली नदियां हैं उनमें पाई जाती है। ठीक है, इसकी मुख्य विशेषता है कि मैदानी नदियां जो हैं उनमें ये पाई जाती है और यह अधिकतर कीचड़ में मिलती है। कीचड़ में रहना ये ज़्यादा पसंद करती है और स्वतंत्र रूप से जलीय श्वसन पर निर्भर रहती है। इनका शरीर लंबाकार होता है, सिर पार्श्व रूप से दबा हुआ होता है। शरीर के रंग की बात करें तो यह एक समान यानी कि रेडिश कलर का इसका भाग होता है और भूरा या हल्का धूसर रंग का काला भाग जैसा भी हो सकता है। इसकी अधिकतम लंबाई 45 सेंटीमीटर तक हो सकती है। पूछ लिया जाता है भाई इसकी लंबाई कितनी है, तो 45 सेंटीमीटर तक इसकी लंबाई हो सकती है। इसका मुख्य भोजन झींगा मछली, जलीय कीट होते हैं, लार्वा होते हैं, रेत और इसके अलावा जो एल्गीज पाई जाती हैं उन एल्गी का ये भोजन के रूप में ग्रहण करते हैं। इनका प्रजनन काल अप्रैल से लेकर के जून तक होता है। इस महीने के दौरान ये प्रजनन करती है, शिशु उत्पन्न करती है। यह मछली काफ़ी स्वादिष्ट होती है। इसकी बहुत डिमांड रहती है क्योंकि इसका जो जो अन्य जो कॉर्प हैं उनकी तुलना में इसकी वैल्यू ज़्यादा होने के कारण इनके दाम अधिक मिलते हैं, इसलिए ज़्यादा और स्वादिष्ट होने के साथ साथ ये मूल्यवान भी है। भारत के अलावा यह श्रीलंका, मलाया, बर्मा और दूसरे देशों में भी ये पाई जाती है। मुख्य रूप से ये देखा गया है कि कई जो वैज्ञानिक होते हैं वो वैज्ञानिक पिट्यूटरी जो हार्मोन होते हैं उनके अध्ययन के लिए इस मछली का ज़्यादा उपयोग करते हैं। मांगुर नामक जो मछली है उन पर, इस मछली पर लेबोरेटरी के अंदर काफ़ी ज़्यादा एक्सपेरिमेंट किया जाता है, इसलिए भी ये महत्वपूर्ण है। ठीक है।